हाई गाईज वालकम बैक टू माई चानल तो आज का वीडियो होगा दुरुगा पूजा मेकप लुक पार्ट टू अगर आपने पार्ट वन नहीं चेक किया है तो मैं डेस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर डालने वाली हूँ या फिर डालने वाली हूँ अपनी इन्फो कार् पाते हो इन्हीं विदाओ फर्दर अदू लेट्स के जंप इंटू दिस लुक तो फर्ट्स लिए मैं अपनी फेस को प्राइमिंग और मॉस्टराइजिंग कर लिया है उसकी बाद मैं पैंस्टिक फांडेशन अप्लाइशन अप्लाइ कर रही हो हर एक प्रोड़क्त का डी रॉली वार्किंग फॉर मी आई रॉली लाइक दिस स्पंज पैंस्टिक फांडेशन ने मुझे बहुत अच्छा बेस दिया है लेकिन अभी मैं फांडेशन को अप्लाइब करने वाले हो और मैं यूस कर रही हो लाक्नी पर्फेक्टिंग फांडेशन अभी मैं कंसीलर लेके अप्लाइ करें अपने अंडर आई एरिया पे अपने ब्रिज ऑफ तन नोस पे और हर एक हाइस्ट पॉइंट अपने फेस पे ताकि ये हाइलाइट हो और बहुत अच्छा लगे अभी मैं कंटूर करूंगी अपने नोस पे और आज मैं थोड़ा थिकली कंटूर करने वाली हूँ आज जो मैं लुक क्रियेट करें वो डेफिनिटली एक दुरगा पूझा नाइट टाइम लुक है अगर आप डेटाइम सिंपल लोग देखना चाहते हो तो मुझे कॉमें बॉक्स में बताइए तो मैं आप लोग के लिए क्रियेट करूंगी अगर आप नहीं देखना चाहत यलो आइशाड़ो को लेकि मैं सेम क्रीस में अप्लाइ करने वाली हूँ और बहुत अच्छे तरीकी से ब्लेंड कर लूँगी रेड कलर के साथ आई लिट के आउटर कॉर्णर और इनर कॉर्णर पे मैं अप्लाइ करने वाली हूँ एक ब्राइट बर्गेंडी आई शाड़ो को बहुत अच्छे तरीकी से ब्लेंड कर लूँगी मिडल ओफ माई आई लिट मैं अप्लाइ करने वाली कॉपर गोल्डन कलर को क्यूंकि यह फेस्टिफ सीजन लुक है तो रेंड गोल्डन बहुत अच्छा लगता है अंडर दो वाटर लाइन मैं अप्लाइ करूंगी एक बहुत ब्यूटिफुल सा ग्रीन आई शाड़ो आई लिट मैं मैं अप्लाइ करूंगी बहुत ब्यूटिफुल सा खाकी ग्रीन कलर आई लाइनर और इस फेस्टिफ सीजन के लिए यह एई लाइनर परफेक्ट है देफिनिटी दू ट्राइट अप्लाइ करूंगी थोड़ा सा ब्रॉंजर मैं अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा रेड लिप्स्टिक नहीं ट्राइ किया है लेकिन जो भी ट्राइ किया है उसमें से सबसे ज़्यादा मुझी यह पसंद है इस इस लाक्मी 925 रेड कोट लिप्स्टिक अन आई रली ल तो गाइस यह वीडियो में अगर मेरा वाइस थोड़ा सा लो है तो बहुत सारा रीजन है मेरे पापा कदर बियत बिलकुल भी ठीक नहीं है तो बहुत सारा रीजन है मेरे वाइस ऐसा होने का एनिवेज गाइस मैंने यह लोग क्रीट किया है आप लोग के लिए आप लोग